नमस्कार दोस्तों, Electrical Question Adda में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस SUPER MCQ SERIES में हम देखने वाले हैं सेकेंड पार्ट, जिसमें डिस्कस करेंगे ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन जो आपके आगामी एग्जाम के लिए राजस्थान JE के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होंगे। तो इन प्रैक्टिस को आप करते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which type of damping is used in electrostatic type instrument. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप के इंस्ट्रूमेंट में कौन सी डैम्पिंग हम इस्तेमाल करते हैं? नॉर्मली जो हमारे टॉर्क होते हैं किसी भी एनालॉग इंस्ट्रूमेंट में, एनालॉग इंस्ट्रूमेंट में जो नॉर्मली टॉर्क होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। पहला जो है हमारा टॉर्क होता है वो होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क। पॉइंटर को मूव कराने के लिए स्केल पर जो टॉर्क इस्तेमाल होता है उसको हम डिफ्लेक्टिंग टॉर्क बोलते हैं। दूसरा जो होता है दोस्तों कंट्रोलिंग टॉर्क। कंट्रोलिंग टॉर्क हमारा जैसे कि आपने देखा होगा एनालॉग इंस्ट्रूमेंट में ये आपका स्केल होता है और यहाँ पर एक पॉइंटर होता है जो कि मूव होता है, और इसके मूव करने पर ही ये आपका जो भी पैरामीटर होगा उसको, ये चाहे वोल्टेज हो या करंट हो, उसको यहाँ पर इंडिकेट करता है। तो इस पॉइंटर को मूव कराने के लिए, इस पॉइंटर को आपने मूव कराने के लिए आपको जो टॉर्क लगाना पड़ता है उसको हम डिफ्लेक्टिंग टॉर्क बोलते हैं। अब इस टॉर्क लगाने के बाद आप एक कंट्रोलिंग टॉर्क भी इस्तेमाल होता है। वो कंट्रोलिंग टॉर्क यहाँ से या तो स्प्रिंग के द्वारा या वेट के द्वारा या ग्रेविटी के द्वारा इस पॉइंटर को दिया जाता है, जिससे कि ये यहाँ लास्ट पॉइंट तक आने के बाद या जितनी भी इसकी क्वांटिटी इसको मेजर करना है उसके बाद इसको फिर से जीरो पोजीशन पर लाना होता है। तो वो जीरो पोजीशन पर लाने के लिए जो टॉर्क हमने इस्तेमाल करते हैं वो होता है दोस्तों कंट्रोलिंग टॉर्क। कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कि यदि आपने एक एनालॉग इंस्ट्रूमेंट में उसके कंट्रोलिंग टॉर्क को यदि आपने हटा दिया तो आपका पॉइंटर क्या शो करेगा। तो आपका यदि कंट्रोलिंग टॉर्क हटा दिया आपने तो आपका जो पॉइंटर है वो लास्ट जो उसकी रीडिंग है वो उसमें शो करेगा या इसके एक कॉर्नर पर रहेगा, लास्ट वाले कॉर्नर पर। और यदि कंट्रोलिंग टॉर्क है तो वो आपका फिर से जीरो पोजीशन पर आ जाएगा। एक और जो टॉर्क इस्तेमाल होता है दोस्तों वो होता है डैम्पिंग टॉर्क। मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में यदि आपने डैम्पिंग प्रोवाइड नहीं कराई तो आपका पॉइंटर लेफ्ट जाएगा फिर राइट जाएगा, यानी डैम्प ऑसिलेशन टाइप से होगा उसमें, और आपका एक पोजीशन पर वो रुक नहीं पाएगा। मान लीजिए यहाँ पर थ्री कुछ एक पैरामीटर है, इस थ्री को शो करने के लिए वो फोर पर जाएगा और फिर टू पर जाएगा, तो ऐसे ऑसिलेट करेगा। तो एक पर्टिकुलर जितना उसकी क्वांटिटी मेजर कर रहा है उस पर रोकने के लिए उसको जो हम टॉर्क प्रोवाइड कराते हैं वो होती है डैम्पिंग। हमारे क्वेश्चन में पूछा है डैम्पिंग इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप में कौन सी इस्तेमाल करते हैं, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप में दोस्तों हम फ्लैट फ्रिक्शन डैम्पिंग इस्तेमाल करते हैं। और ऐसे बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट हैं जिनकी हम डैम्पिंग के बारे में नॉर्मली ये क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और कई बार रिपीटेड भी होते हैं। पीएमएमसी जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसमें हम कौन सी डैम्पिंग इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें एडी करंट डैम्पिंग इस्तेमाल होती है। कई बार ये लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और गैल्वेनोमीटर में हम कौन सी डैम्पिंग इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें जो होती है वो होती है दोस्तों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। एक और जो क्वेश्चन यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट निकल कर आता है हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट में, और एक और जो होता है मूविंग आयरन में। मूविंग आयरन और हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट में जो हमारी डैम्पिंग इस्तेमाल होती है वो होती है दोस्तों एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग। तो ये काफ़ी अच्छे डैम्पिंग के क्वेश्चन हैं जो लगातार रिपीट होते रहते हैं और ये आपके डैम्पिंग से रिलेटेड हो गए। और यहाँ पर एक और जो पैरामीटर, इसको हम कई बार ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, डैम्पिंग टॉर्क को भी हम स्टॉपिंग टॉर्क भी एक तरीके से बोल सकते हैं। पॉइंटर को मूव कराने से रोकने के लिए या ऑसिलेट से रोकने के लिए जो उसमें टॉर्क प्रोवाइड कराया जाता है उसे डैम्पिंग या स्टॉपिंग टॉर्क भी बोलते हैं। एक और जो क्वेश्चन दोस्तों इनके मैग्नेटिक इफेक्ट पर भी आता है, जैसे कि आपका एमआई जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं मूविंग आयरन, वो मैग्नेटिक इफेक्ट पर वर्क करते हैं, मैग्नेटिक इफेक्ट पर ये वर्क करते हैं और साथ में ये आपकी एसी एंड डीसी क्वांटिटीज़ को मेजर करते हैं। वहीं यदि हम मूविंग कॉइल की बात करें तो moving coil instrument electrodynamic effect पर आ, काम करते हैं और ये आ, केवल डीसी को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। इंडक्शन जो इंडक्शन टाइप जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो आपके एसी एंड डीसी दोनों पर होते हैं। तो इंडक्शन जो होते हैं वो एसी एंड डीसी पर बेस्ड होते हैं। डायनामोमीटर जो होता है वो भी आपके एसी और डीसी के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन जो थे वो हमने डैम्पिंग से रिलेटेड देख लिए, साथ में यहाँ पर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड देख लिए। हॉट वायर और मूविंग आयरन वाली जो डैम्पिंग है ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, तो यहाँ से आपके बहुत सारे क्वेश्चन निकल कर आते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, फ्लैट फ्रिक्शन डैम्पिंग यहाँ पर इस्तेमाल होती है इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट में। नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो as per the I rules the leakage current in the wiring installation should not exceed more than, हमारी जो वायरिंग होती है उसमें लीकेज करंट की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, तो उसका जो दोस्तों सही आंसर है वो है वन बाई फाइव थाउजेंड वहाँ पार्ट जो होगा फुल लोड करंट का, उतना हम लीकेज करंट यहाँ पर फ्लो करा सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, सी आंसर इसका सही होगा। आई रूल्स भी दोस्तों बहुत बार क्वेश्चन में पूछे जाते हैं और इनसे रिलेटेड मैं एक वीडियो बना भी दूंगा आपको, तो वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको एग्जामों में देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है which type of which statement is incorrect about reluctance motor. Reluctance motor से रिलेटेड हमारा स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहला जो ऑप्शन है, it is self starting, it runs at constant speed, it needs no DC excitation for its rotor, it is doubly excited. तो सबसे पहले रिलक्टेंस मोटर के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। रिलक्टेंस जो मोटर होती है हमारी single phase motor होती है और यहाँ पर इसकी रोटर की कंस्ट्रक्शन इस तरीके से होती है। इसका जो रोटर जो यहाँ पर बनाया जाता है दोस्तों, वो उसका कंस्ट्रक्शन इस तरीके से होता है कि वो लो रिलक्टेंस पाथ में जाने की कोशिश करता है। यहाँ से आपकी मान लीजिए स्टेटर, आपका स्टेटर है यहाँ पर, और यहाँ जो स्टेटर आप देख रहे हैं और रोटर जो होता है यहाँ पर फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का बना होता है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का ये बनाया जाता है, इसकी ससेप्टिबिलिटी पॉजिटिव होती है। और तीन टाइप के जो हमारे मटेरियल इस्तेमाल होते हैं नॉर्मली, पर हमारे अभी के लिए हम इतना याद रखें कि रिलक्टेंस मोटर में जो हमारा रोटर होता है वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का बनाया जाता है। यहाँ से आप देखेंगे कि हमारी जो इंडक्शन रिलक्टेंस मोटर होती है, इसका जो रोटर होता है वो हमेशा लो रिलक्टेंस पाथ में जाने की कोशिश करता है। मान लीजिए यहाँ पर ये आपका स्टेटर है और यहाँ पर ये आपका रोटर है। रोटर में इस तरीके की कंस्ट्रक्शन होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो आपको गैप दिखाई पड़ रहा है ये काफ़ी कम है और ये यहाँ पर रिलक्टेंस काफ़ी ज़्यादा है। तो हमारा रोटर हमेशा इसके नीचे आने की कोशिश करेगा। तो इसका जो डिज़ाइन होता है वो स्टेटर का तो सिंगल फेस इंडक्शन मोटर के जैसे ही स्टार्टिंग इसमें इस्तेमाल होती है। और यहाँ पर इसके यूजेज की हम बात करें, रोटर के बारे में हमने जान लिया, इसके यूजेज की हम बात करें तो ये सिग्नलिंग डिवाइस के में इस्तेमाल होती है। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है और कई बार पूछा भी गया है। सिग्नलिंग डिवाइस के अंदर कौन सी मोटर हम इस्तेमाल करते हैं, तो इसका सही आंसर है रिलक्टेंस मोटर। क्लॉक टाइमर में भी हम इसको इस्तेमाल कर लेते हैं और टेली प्रिंटर में भी इसका इस्तेमाल होता है। इसका जो रोटर होता है लो रिलक्टेंस पाथ प्रोवाइड कराने के चक्कर में ये रोटेट होता रहेगा। तो यहाँ पर रिलक्टेंस मोटर से हमने क्या देखा कि इट इज़ सेल्फ स्टार्टिंग, तो ये तो दोस्तों यहाँ पर सही है। ये it runs at constant speed, it needs no DC excitation for its rotor. तो रोटर में हमने कोई भी एक्साइट एक्साइटेशन नहीं लिया जैसा हम सिंक्रोनस मोटर में देते थे।
It is doubly excited, तो ये डबली एक्साइटेड नहीं है, ये सिंगली एक्साइटेड है और केवल इसके स्टेटर में ही हमने सप्लाई दी हुई है, इसलिए सिंगली एक्साइटेड है। तो यहाँ पर तीन या चार पॉइंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। पहला है सेल्फ स्टार्टिंग है, कांस्टेंट स्पीड पर वर्क करती है और कोई इसके रोटर में सप्लाई नहीं दी है। तो ये तीनों पॉइंट आपको याद रखना है और साथ में आपको ये फेरोमैग्नेटिक का भी याद रखना है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की ससेप्टिबिलिटी यहाँ से पॉजिटिव है, ये भी कई बार रिपीटेड है। और एक और जो अपने डायमैग्नेटिक मटेरियल होता है, डायमैग्नेटिक मटेरियल की ससेप्टिबिलिटी जो होती है वो नेगेटिव होती है और पैरामैग्नेटिक की कम होती है पर पॉजिटिव होती है, पॉजिटिव पर कम होती है। तो ये तीन या चार क्वेश्चन यहाँ से बन के आते हैं। तो रिलक्टेंस मोटर, इसके single phase induction motor, single phase motor के लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप इसके डिस्क्रिप्शन में वो लिंक मैं प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यदि हम चलते हैं तो यहाँ पर हमारा शेडेड पोल मोटर के डिसएडवांटेज के बारे में पूछा गया है। शेडेड पोल मोटर जो हमारी नॉर्मली टॉयज जो होते हैं हमारे, वो उसमें इस्तेमाल होती है और नॉर्मली लो टॉर्क वाली ये मोटर होती है। शेडेड पोल में इसका जो रोटर होता है वो केस टाइप का कंस्ट्रक्शन होता है। केस टाइप की यहाँ पर कंस्ट्रक्शन होती है रोटर में, और जो स्टेटर यहाँ पर प्रोवाइड कराया जाता है उसकी कंस्ट्रक्शन इस तरीके से होती है कि यहाँ पर एक जो उसका पोल होता है उसका एक पार्ट यहाँ पर यहाँ पर एक रिंग प्रोवाइड कराई जाती है और रिंग प्रोवाइड कराने के कारण जी ये रिंग जो आपकी है ये शॉर्ट रहती है और आ, इस शेडेड पोल मोटर के अंदर आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होती है आ, वो अनशेडेड टू शेडेड होती है। ये कई बार क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। तो ये आपका अनशेडेड वाला पोर्शन हो गया, ये शेडेड वाला पोर्शन हो गया यहाँ पर। तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसी होगी, unshaded to shaded. Unshaded to shaded, ये मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर इसको रोटर को आपकी कट करती है और आपकी मोटर यहाँ पर रोटेट होती है। शेडेड पोल मोटर की को यदि समझना है तो यहाँ पर आप एक मैग्नेटिक फील्ड जो हमने स्टेटर में दी हुई है, सप्लाई दी हुई है, वो इस तरीके से वेरी करती है यहाँ पर। तो एक ड्यूरेशन है यदि हमने मान ली टी वन, एक ड्यूरेशन टी टू और एक यहाँ पर टी थ्री, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि स्टार्टिंग कंडीशन में यहाँ पर आपका जो पोल है आपका, वो इस पोल से जो शेडेड वाला पोर्शन है यहाँ जो शेडेड वाला पोर्शन है और एक अनशेडेड वाला पोर्शन है। तो टी वन ड्यूरेशन पर यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड इसमें इस पोर्शन से अपोज करेगी और यहाँ से आपकी जो स्टेटर में आपने सप्लाई दी है उसके कारण एक मैग्नेटिक फील्ड होगी। तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन अभी यहाँ पर इस पोर्शन से होगी। दूसरे टाइमिंग टी टू पर यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से होगी और टी थ्री पर यहाँ पर आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो इस रिंग के नीचे से होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपकी मैग्नेटिक फील्ड पहले यहाँ थी और इस तरीके से बेरिंग होती रहती है और टाइम बेरिंग मैग्नेटिक फील्ड जब किसी कंडक्टर को कट करती है तो आपकी मैग्नेटिक वो यहाँ पर उसके अंदर भी फील्ड जनरेट होगी और उसके कारण वो रोटेट होने लगती है। तो यहाँ पर आपका रोटर भी उसी डायरेक्शन में मूव करने लगेगा और शेडेड पोल के मतलब बहुत कम स्पीड पर हम इसको रोटेट कर सकते हैं, जबकि हमारी यूनिवर्सल जैसे मोटर होती है वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड पर रन करती है और उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा हाई भी होती है। तो यह हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा कि शेडेड पोल मोटर का डिसएडवांटेज क्या है, तो यहाँ पर लो स्टार्टिंग टॉर्क है, लो इफिशियंसी, इसकी इफिशियंसी भी दोस्तों काफ़ी कम होती है, लगभग 35% के लगभग इसकी इफिशियंसी होती है। वेरी लिटिल ओवरलोड कैपेसिटी, ज़्यादा लोड नहीं ले पाती है, इसलिए खेल खिलौने में ही इसका लिमिटेड उपयोग होता है। और फोर्थ है हमारा ऑल ऑफ the above. तो इसके डिसएडवांटेज जो है वो तीनों ही है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ the above. एक और जो क्वेश्चन दोस्तों मैंने बताया ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अनशेडेड टू शेडेड इसकी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होती है, तो ये इसको आप याद रखें और काफ़ी ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यदि हम चलते हैं तो रोटर ऑफ हिस्टेरिसिस मोटर, तो हिस्टेरिसिस मोटर का जो रोटर होता है वो किस तरीके का होता है, तो हिस्टेरिसिस मोटर भी आपकी एक single phase motor है, इसकी स्टेटर भी यहाँ रिलक्टेंस मोटर के जैसे ही होगा, मतलब इंडक्शन मोटर के जैसे होगा, सिंगल फेस इंडक्शन मोटर के जैसा ही इसका स्टेटर होगा, लेकिन रोटर की डिज़ाइन जो होती है वो चेंज होती है। ये आपका सेप्ट हो गया। यहाँ पर आप देखते हैं एक नॉन मैग्नेटिक मटेरियल, नॉर्मली आप एल्यूमिनियम का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि एल्यूमिनियम नॉन मैग्नेटिक मटेरियल होता है, नॉन मैग्नेटिक मटेरियल होता है। और इस नॉन मैग्नेटिक मटेरियल के बाद एक यहाँ पर एक और मटेरियल होता है जो कि नॉर्मली इस्तेमाल होता है, आ, वो है क्रोम या कोबाल्ट ये हार्ड क्रोम यहाँ पर मटेरियल इस्तेमाल होता है और ये इसकी भी ससेप्टिबिलिटी पॉजिटिव होती है। यहाँ आप देखेंगे कि ये हिस्टेरिसिस लॉस और एडी करंट लॉस, यहाँ पर दो लॉस होते हैं, हिस्टेरिसिस प्लस एडी करंट, दोनों ही लॉस के कारण ये रो, आपका रोटर मूव करता है। स्टार्टिंग कंडीशन में एडी करंट के कारण और उसके बाद हिस्टेरिसिस लॉस के कारण ये मोटर रोटेट होती है। दोस्तों वर्क कैसे करती है? स्टेटर में आपने सप्लाई दी, ये नॉन मैग्नेटिक मटेरियल जो एल्यूमिनियम का है इसमें एडी करंट के कारण आपकी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है और इसकी स्टार्टिंग जो होती है ऐसे मोटर वर्क करती है इंडक्शन मोटर के स्टार्टिंग कंडीशन की बात कर रहा हूँ मैं। और जैसे ही आपका ये जो क्रोम या कोबाल्ट स्टील आपने यहाँ पर इस्तेमाल किया है ये हाईली मैग्नेटिक मटेरियल है और जैसे ही यहाँ पर परमानेंट पोल बन जाते हैं इसमें आपके रोटर पर, तो रोटर पर परमानेंट पोल बन जाने के कारण ये मैग्नेटिक लिंक हो जाता है आपकी स्टेटर की मैग्नेटिक फील्ड के कारण। मान लीजिए यहाँ एन है, यहाँ एस है, तो ये लिंक यहाँ पर बन जाता है और ये यहाँ पर आपका रोटर एक साथ इसको सिंक्रोनस स्पीड के साथ रोटेट होते रहता है। तो एक आ, कई बार एक क्वेश्चन आता है कि इसकी स्टार्टिंग जो होती है वो ऐसे वर्क करती है इंडक्शन मोटर के और रनिंग कंडीशन में ये वर्क करती है आपकी सिंक्रोनस मोटर के जैसे। तो रनिंग कंडीशन में सिंक्रोनस और स्टार्टिंग कंडीशन में ये इंडक्शन मोटर के जैसे बिहेव करती है। रोटर का जो कंस्ट्रक्शन होता है वो क्रोम हाईली रिटेंटिव मटेरियल होता है, क्रोम स्टील उसका बनाया जाता है। इसमें एडी करंट लॉस भी होता है प्लस आपका हिस्टेरिसिस लॉस भी होता है, है ना। तो ये कुछ पॉइंट थे जो हिस्टेरिसिस मोटर के बारे में थे। और एक और जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट इसके यूजेस पर आता है कि इसको हम रिकॉर्डर में इस्तेमाल करते हैं। रिकॉर्डर में हम इसको क्यों इस्तेमाल करते हैं? क्योंकि इसके जो रोटर है उस पर ना तो स्लॉट है, स्लॉट भी नहीं है, कोई कंडक्टर भी नहीं है, है ना, और टीथ भी नहीं है, कोई एक्साइटेशन भी नहीं है इसके रोटर में, है ना। तो जिस वजह से ये काफ़ी साइलेंट मोटर होती है और जिसकी वजह से इसको हम टेप रिकॉर्डर में इस्तेमाल करते हैं। तो ये कुछ पॉइंट यहाँ पर निकल कर आ जाते हैं। तो इसका जो रोटर है इस पर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो इसीलिए इसके ऑप्शनों को यदि हम देखें, it is made of chrome steel, तो ये क्रोम स्टील ये ऑप्शन सही है।
हाई रिटेंटिविटी होती है उस मटेरियल की, ऐसे मटेरियल का बनाया जाता है, तो ये भी ऑप्शन सही है। हाई हिस्टेरिसिस लॉस, तो हिस्टेरिसिस लॉस प्लस इसमें एडी करंट लॉस भी होता है। तो यदि आपको ऑप्शन ऐसा है कि इसमें किस लॉस के कारण होती है तो दोनों हो, होना चाहिए, लेकिन यदि रनिंग कंडीशन की बात कर रहा है तो वहाँ पर हिस्टेरिसिस लॉस ही आएगा। और चारों ऑप्शन, तीनों ऑप्शन सही हैं, इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव, सभी आंसर इसके सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। आज का ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और आपके दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि हम बात करें, slip of three phase induction motor is point zero five at the instant of plugging braking the slip is. Plugging में हम क्या करते हैं दोस्तों, सप्लाई यहाँ पर चेंज कर देते हैं, डीसी के केस में चाहे एसी के इंडक्शन मोटर के केस में। इंडक्शन मोटर के केस में हम दो फेस की सप्लाई को चेंज कर देते हैं, तो वहाँ पर आपकी जो मोटर होती है वो अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट होने लगती है। प्लगिंग में दोस्तों एक और चीज़ हमें याद रखनी पड़ती है कि जैसे ही मोटर आपकी स्टॉप होती है उस टाइम पर आपको सप्लाई डिस्कनेक्ट करना है, अदरवाइज आपकी मोटर जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट होने लगेगी। तो इसमें प्लगिंग में क्या है, आपका जो टॉर्क होता है वो जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में काम करने लगता है। मान लीजिए आपकी टॉर्क की डायरेक्शन क्लॉकवाइज थी तो एंटी डायरेक्शन में वो रोटेट करने लगेगी, तो उसकी वजह से ये अपोजिट टॉर्क लगने की वजह से आपकी मोटर रुक जाती है। इसे ही हम प्लगिंग बोलते हैं। प्लगिंग के दौरान जो आपकी स्लिप होती है वो टू माइनस एस होती है। टू माइनस एस, एस आपकी नॉर्मल कंडीशन में स्लिप है। तो नॉर्मली जो आपकी स्लिप है वो आपको दी हुई थी पॉइंट जीरो फाइव, तो आपकी प्लगिंग में स्लिप क्या होगी, तो प्लगिंग में आपकी स्लिप होगी टू माइनस एस यानी पॉइंट जीरो फाइव, और ये, ये निकल कर आएगी वन पॉइंट नाइन फाइव। तो इसका सही आंसर कितना होगा, वन पॉइंट नाइन फाइव। तो ये इसके रिलेटेड क्वेश्चन था। और प्लगिंग का जो मैंने क्वेश्चन बताया कि उसको रोकना जरूरी है, अदरवाइज वो नेगेटिव डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करने लगेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि हम बात करते हैं तो सेवन क्वेश्चन है हमारा, the daily energy produce in a thermal power station is 720 megawatt hour at a load factor of 0.6. What is the maximum demand of station? तो यहाँ पर लोड फैक्टर की हम बात करें तो लोड फैक्टर का जो हमारा फॉर्मूला होता है वो होता है एनर्जी प्रोड्यूस्ड डेली और यहाँ पर टाइम पीरियड हमें लेना पड़ता है, यदि ईयरली होता है तो 365 डेज इंटू 24 आवर्स, यदि पर डे के लिए बोला है, डेली यहाँ पर हमसे बोला गया था क्वेश्चन में, इसलिए यहाँ पर हम डेली के लिए बोला है। Daily energy produced divided by 24 hours into maximum demand. यहाँ पर आपने फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप करेंगे तो 720 डिवाइडेड बाय 24 इंटू पॉइंट सिक्स, तो ये वैल्यू निकल कर कितनी आएगी, 50 मेगावाट। सही आंसर कितना होगा, 50 मेगावाट। तो लोड फैक्टर से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते रहते हैं। लोड फैक्टर की वैल्यू हमेशा लेस देन 1 होती है, ये भी कई बार क्वेश्चन में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि हम बात करें, a relay is connected to 400 by 5 ampere CT current transformer and set for 150%. The primary fault current of 2400 ampere needs a plug setting multiplier. Plug setting multiplier के बारे में हमसे पूछा गया है। तो प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर का जो फॉर्मूला होता है वो दोस्तों फॉल्ट करंट डिवाइडेड बाय, यहाँ पर हमारा जो fault current divided by current setting into C T ratio. Fault current आपका कितना दिया हुआ है, 2400 डिवाइडेड बाय करंट की जो सेटिंग है 1.5 इंटू फाइव, फोर हंड्रेड बाई फाइव आपका सी टी रेशियो दिया हुआ है। और यहाँ से आपका जो आंसर निकल कर आएगा वो इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो आपका आंसर जो होगा वो होगा 4। यहाँ पर सेकेंडरी का करंट भी यहाँ पर मल्टीप्लाई होता है, क्योंकि कितना परसेंट है ये सीटी का ही सेकेंडरी का परसेंटेज रहता है, तो 1.5% है ये सीटी की सेकेंडरी का। तो इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं और इंटू सीटी का रेशियो, यहाँ पर आपका आंसर निकल कर आया। ये दोस्तों कई बार ये क्वेश्चन इस टाइप से आते रहते हैं, केवल क्वांटिटीज यहाँ पर चेंज करते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। और एक और जो यहाँ पर क्वेश्चन बनता है वो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाई पड़ेगा। If pickup value of relay is 7.5 ampere and fault current is 30 ampere, then the PSM should be. Plug setting multiplier का जो फॉर्मूला हमारा था वो है fault current divided by pickup current, या पिकअप करंट को हम क्या बोल सकते हैं, करंट सेटिंग into C T ratio. हमारा फॉल्ट करंट हमें दिया हुआ है और पिकअप करंट भी यहाँ पर दिया हुआ है। फॉल्ट करंट आपको कितना दिया हुआ है तो वो है दोस्तों thirty divided by seven point five, ये पिकअप करंट है। तो आपका जो आंसर निकल कर आएगा वो होगा फोर। ऐसे क्वेश्चन भी कई बार आते हैं, कई बार ये डायरेक्ट फॉर्मूला आपको ऑप्शन में दिया रहेगा, plug setting multiplier is the ratio of fault current and pickup current. Next question की ओर यदि हम बात करें, the instrument with good accuracy for measurement of DC quantities is, तो डीसी क्वांटिटीज के लिए हमारा जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो the instrument with good accuracy for the measurement of AC quantities is, तो ऑप्शन दिए हुए हैं dynamometer type, PMMC type, MI type, electrostatic type. तो पीएमएमसी जो होता है वो यहाँ पर आपसे पूछा है एसी के लिए, तो एसी के लिए जो होता है वो डायनामोमीटर टाइप होता है, ये इसकी एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी होती है। तो ये थे हमारे आज के बहुत सारे क्वेश्चन जो हमने डिस्कस करी। आज का ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट में कोई क्वेश्चन या डाउट हो तो ज़रूर बताएं। और लगभग इसमें हमने थर्टी से फोर्टी क्वेश्चन डिस्कस करे हैं और आगे भी एक नेक्स्ट पार्ट बनाऊंगा, उसमें हो सकता है मैं आईई रूल के भी बहुत सारे क्वेश्चन उसमें इंक्लूड करूं। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.